नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Micky min चैनल में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम BLI 224 ict fundamental को डिस्कस करने वाले हैं। तो इससे रिलेटेड जो टॉपिक है पहले हम वो देख लेते हैं। Block 1 पे क्या-क्या टॉपिक आ रहे हैं और कौन-कौन से टॉपिक एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से बहुत इम्पॉर्टेंट है, उसको ही हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं कौन सा टॉपिक है इसमें। Block 1 में देखें तो पहला बेसिक, बेसिक ऑफ आईसीटी है, जिसमें आपका यूनिट 1 जो है आपका basic of computer technology, basic of communication technology, basic of network technology and last है टेक्नोलॉजी कन्वर्जेंस। तो देखिए इस Block की बात करूं, Block 1 का, तो या फिर 2 टू 4 का ही बात करूं तो सबसे जो ईजीएस्ट चैप्टर है या फिर सबसे ज-, जो ईजीएस्ट, ईजीएस्ट मतलब इसमें है जो वो 2 टू 4 ही है। हालांकि इसमें काफ़ी सारे बच्चों का बैक लगा है लास्ट टाइम में, पर मैं बात करूं तो ये बहुत ही इजी चैप्टर है। ये इनमें जितने भी चीज़ें हैं वो बहुत ही डे टू डे लाइफ से आपके रिलेट करती है। अगर आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज होगा कंप्यूटर का तो आप अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं। तो इसीलिए हम, अ, आपको लास्ट टाइम में भी बोले थे कि कंप्यूटर का आपको नॉलेज होना चाहिए अगर आप 2 टू 4 का करना चाहते हैं तो, और या 2 टू 9 का, वो उसमें भी कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज थोड़ा मांगता है। तो चलिए आज का Lecture स्टार्ट करते हैं यूनिट 1 से और देखते हैं इसमें क्या है जो इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के से रिलेटेड, वही हम डिस्कस करेंगे। मैं उसको थोड़ा-थोड़ा ब्रीफ, ब्रीफिंग करता जाऊंगा जिससे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो इसमें देखिए बेसिक कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में है आपका जो इम्पोर्टेंट है, जो आता है एग्ज़ाम में, वो है कंप्यूटर पेरिफेरल एंड हार्डवेयर, जिसमें computer peripheral and computer hardware आता है। और लास्ट ऑपरेटिंग सिस्टम से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए इसमें देखते हैं क्या-क्या है। देखिए यहाँ पे कंप्यूटर की बात करूँ, देखिए यहाँ पे कंप्यूटर को भी यहाँ पे डिफाइन किया गया है। Computer can be define as an electronic machine that is capable of interpreting and executing store program. ये एक, अ, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो कि उसके अंदर इतनी क्षमता होती है कि वो इंटरप्रेट कर सकता है। उसके अंदर स्टोर प्रोग्राम होते हैं, जैसे कुछ भी, जैसे आप, अ, गुड लिखते हैं या फिर आप फ्लावर लिख रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि मशीन इतना इंटेलिजेंट है, मतलब इंटेलिजेंट था कि उसने खुद ही आपको मतलब बता दिया कि फ्लावर, वो समझ गया, मतलब आपने कोई भी कमांड दिया कीवर्ड से तो वो समझ गया और आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया स्क्रीन पे। ऐसा नहीं होता। उसके अंदर हमने कोड डाला था, कोडिंग डिकोडिंग वाला आपने पढ़ा होगा, तो इसमें हमने कोड डाला था कि अगर हम ऐसे एफ एल ओ आर ऐसे कुछ करके डालेंगे तो उसमें आपको एक फ्लावर का इमेज दिखाना है या उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना है। तो वही कोड एंड इंफॉर्मेशन को वो इंटरप्रेट करके और आउटपुट मतलब इनपुट हम देते हैं और वो हमें आउटपुट का रिजल्ट देता है, तो उसको ही हम कंप्यूटर बोलते हैं। तो ये हो गया आपका। अब चलते हैं इसमें, देखिए मॉनिटर। मॉडर्न कंप्यूटर की बात करें तो कुछ ऐसा दिखता था, दिखता है। और जो अर्लियर कंप्यूटर अगर आपने देखा नहीं होगा तो पूरे एक एक रूम का ही होता था, इतना बड़ा बड़ा कंप्यूटर होता था। फिर देखिए यहाँ पे इससे आपको ज़्यादा अच्छा समझ में देखिए सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से बात करूँ मैं तो आपका ये इसमें आता है operational register, arithmetic and logical unit and control unit. ये हमारा सीपीयू का पार्ट है। और इसके अंदर क्या हो रहा होता है, जैसे मेन मेमोरी, इसका एड्रेस यहाँ पे डाटा इंस्ट्रक्शन हो रहा होता है का आदान प्रदान हो रहा होता है। और नीचे देखिए इनपुट एंड आउटपुट होता है। इनपुट और आउटपुट मैं सारा बताऊंगा, इनपुट डिवाइस क्या होता है, आउटपुट डिवाइस क्या होता है, तो ये इसके अंदर होता है। यहाँ पे अगर हम बोले कंप्यूटर का जो आर्किटेक्चर बोलते हैं वॉन नॉर्मैन को, तो ये भी आपको याद रखना है, बेसिक मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड नॉलेज है ये। तो यहाँ पे उनके बारे में लिया भी है वॉन नॉर्मन के बारे में, आप पढ़ लें। यहाँ पे देखिए ये कुछ शॉर्ट फॉर्म लिखे हुए हैं, हालांकि ये एग्ज़ाम में ऐसे शॉर्ट फॉर्म नहीं आएंगे क्योंकि आपका थ्योरी का पेपर है, बट आपको फिर भी पता होना चाहिए। जैसे ए एल यू क्या होता है, arithmetic logical unit, C U होता है कंट्रोल यूनिट, सी पी यू होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो ये सारी चीज़ें आपको एक बार पता होनी चाहिए। चलिए नीचे आगे चलते हैं, आगे क्या है इसमें। तो यहाँ पे इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस की बात करें, इनपुट डिवाइस वो होता है जैसे हम कमांड देते हैं तो वो हमारा कमांड अंदर लेके जाता है, तो वो इनपुट डिवाइस होता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ठीक है, आपका स्कैनर हो गया, वो बाहर से चीज़ों को अंदर लेके जाता है। और आउटपुट डिवाइस कौन से होते हैं, जो अंदर की चीज़ों को बाहर लेके आते हैं। जैसे आपका मॉनिटर जो होता है उसका स्क्रीन जो है वो हमा वो आउटपुट डिवाइस है, वो अंदर की चीज़ें हमें बाहर दिखा रहा है। जो प्रिंटर मशीन होता है वो भी हमारा आउटपुट डिवाइस होता है। जो स्पीकर होता है आउटपुट डिवाइस होता है, वो अंदर की चीज़ों को बाहर दिखाता है। प्रोजेक्टर आउटपुट डिवाइस होता है। तो जितनी भी चीज़ें अंदर से मतलब कंप्यूटर के अंदर से इंफॉर्मेशन बाहर देती हैं वो आउटपुट डिवाइस होती हैं, और जो बाहर से अंदर कमांड को पहुंचाती है वो इनपुट डिवाइस होती है। तो यहाँ पे ये हो गया, ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बता दिया था मैंने आपको। इसमें तीन तीन चीज़ें आती है, secondary storage and आउटपुट यूनिट सब बता दिया था मैं। अब देखिए नी, नीचे देखिए कंप्यूटर पेरिफेरल एंड हार्डवेयर, इसके अंदर सारे कंप्यूटर के जितने भी पार्ट्स अभी मैंने जो बताया, आपका कीबोर्ड, माउस, ये सारी चीज़ें बताई, ये सब इसके अंदर आएंगे। तो कंप्यूटर पेरिफेरल में देखिए क्या क्या चीज़ें आती है। देखिए कंप्यूटर मॉनिटर, ये भी पेरिफेरल में आता है। और ये आपका क्या होता है, आउटपुट डिवाइस होता है, क्योंकि अंदर की चीज़ों को बाहर दिख, दिखाता है। फिर यहाँ पे कीवर्ड हो गया, या आपको आपका इनपुट डिवाइस हो गया, ये सब तो मैंने बता दिया। माउस भी आपका इनपुट डिवाइस हो गया। प्रिंटर जो है आपका ये आउटपुट डिवाइस है, क्योंकि अंदर की चीज़ों को बाहर दे रहा है, बाहर से रीड करके वो अंदर को इंफॉर्मेशन पहुंचाता है। फिर आपका पेन रीडर जो है ये एक operating to shift over code होता है, जो कि हमें इंफॉर्मेशन ये भी देता है रीड करके। लेज़र स्कैनर, ये देखिए ऐसा होता है लेज़र स्कैनर। बस आपको देखना है, इनमें से आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे समझ में आ जाएगा आपको। फिर ये सीडी रीडर ये सब हो गया, ये सब स्पीकर आपका आउटपुट डिवाइस है। मॉडल मदरबोर्ड देखिए, हाँ मदरबोर्ड है ऐसा, इसके अंदर सारी जो जितनी भी मतलब चाहे आप एक एक वायर उसमें इंसर्ट करें, जो जो केबल होता है, हर चीज़ जो होता है चाहे कनेक्टेड लास्टली मदरबोर्ड से ही होता है, इसलिए इसको मदरबोर्ड बोलते हैं। सेंटर में हर चीज़ को कंट्रोल करने, मतलब हर चीज़ का जो कुछ होता है उसी के अंदर का, मतलब कनेक्टेड होता है। अगर इसमें कोई डिफेक्ट आ जाता है तो आपका कंप्यूटर फिर डैमेज हो जाता है। फिर मदरबोर्ड में बोलते हैं मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है, सुना है ना, जब आप जाते हैं कंप्यूटर बनवाने तो वहाँ पे। तो ये हो गया आपका कंप्यूटर हार्डवेयर में देखिए सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आता है। हार्डवेयर वो वाली चीज़ें होती हैं जो मतलब जो इन्फॉर्मेशन को स्टोर करती हैं, जो इन्फॉर्मेशन से डील करती हैं, उनको हार्डवेयर बोलते हैं। जैसे हो गया आपका C P U, central processing unit हो गया, इसमें कुछ स्टोरेज के लिए वो हो, होता है। फिर देखिए मदरबोर्ड मैंने अभी बता दिया, जिसमें हर चीज़ आके कलेक्ट कनेक्टेड होता है at the end of the day. तो ये मदरबोर्ड हो गया, ऐसा उसका पिक्चर आप देख लीजिए। पावर सप्लाई यूनिट है, ये कुछ ऐसा आपने देखा होगा जब आप कंप्यूटर का कंप्यूटर का सीपीयू आपने कभी खोला होगा या खोलते हुए देखा होगा, लास्ट में पीछे भी देखा होगा, ऐसे कुछ बनाओ मतलब ऐसे होता है जिसमें से हवा, गर्म हवा निकलता है, तो वो उसको ठंडा करने के लिए होता है। रैम, रोम, रैम भी आपको पता ही होगा। रोम जो होता है रीड ओनली मेमोरी होता है। रैम जो होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आपने जब मोबाइल फ़ोन लेते होंगे तो उसमें आपको ये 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 सारी ये चीज़ें तो मतलब आपको स्पेसिफिकली आप उस पर फोकस करते होंगे, रैम कितने जी कितनी जी बी रैम का है, कितनी जी बी रोम का है।
तो ये है आपका। फिर इसमें ही स्टोरेज डिवाइस आ गया, जैसे फ्लॉपी डिस्क हो गया आपका, हार्ड डिस्क हो गया, जिप डिस्क हो गया, सी डी रोम हो गया, ये सब देख लीजिए एक बार। फिर ये चैप्टर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम पे हम आ गए। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ऑपरेट करना। जैसे कंप्यूटर का, कंप्यूटर को जो ऑपरेट करता है उसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। तो इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको देखने को मिलेगा उबंटू, लिनक्स, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चन बन के आते हैं, आपको उनको देखना पड़ेगा। देखिए उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम, इससे भी क्वेश्चन आ जाता है कि उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है और उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम को एक्सप्लेन करें, तो फिर आपको इसको बताना पड़ेगा। फिर आते हैं आगे क्या है इसमें, ये सब उबंटू का है, एक बार आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। फिर कॉमन कम, कमांड एंड यूटिलिटी, इसमें क्या है कि जैसे आ, आपने कीवर्ड में जैसे कंप्यूटर पे आप एफ नाइन या फिर कंट्रोल जेड ऐसा कुछ प्रेस करते हैं तो कुछ मतलब स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन आपको आता है, मिल जाता है। तो ऐसे ही यहाँ पे ये कुछ कमांड मतलब दिए हुए हैं, कुछ कीवर्ड्स हैं जिसको आप प्रेस करेंगे तो ये कुछ काम करते हैं। जैसे, जैसे मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, देखिए जैसे यहाँ पे सी डी, सी डी अगर आप प्रेस करेंगे तो C D X the working directory of a process, C D जो है वो इस तरीके से प्रोसेस करता है। सी पी की बात करूँ तो C P command is use to copy file, copy file को कॉपी करने के लिए सी पी कमांड यूज़ होता है। तो इसी तरह ये सब कमांड है, कमांड देते हैं तो कुछ स्पेसिफिक चीज़ें होती हैं कंप्यूटर में, तो इसको आप लोग एक बार देख लें, वैसे ये तो नहीं आएगा। फिर ये यूनिट आपका हो गया। अब चलिए देखते हैं आपका अगला वाला जो यूनिट है उसमें क्या है, बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अब इसमें कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, उसमें जो क्या था आपको, जो कंप्यूटर का हार्डवेयर सॉफ्टवेयर ये सारी जो चीज़ें थी उससे आपको इंट्रोड्यूस कराया। अब इसमें जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है उससे आपको आपका मतलब परिचय होगा। अब इसमें देखिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है जो आता है, जैसे analogue and digital communication, very important question हमेशा इससे आता है, इसमें हम देखेंगे। फिर डेटा कम्युनिकेशन मोड, फिर communication hardware, communication protocol standard, तो ये भी आता है। तो चलिए इसमें भी देखते हैं क्या क्या खास है इसमें। तो एनालॉग एंड डिजिटल कम्युनिकेशन, जैसे मैंने बोला बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। तो कम्युनिकेशन क्या होता है कि माध्यम ऑफ क्या, माध्यम of exchange of words और एनीथिंग, जो एक चीज़ से दूसरी जगह पहुंचा दे उसको हम बोलते हैं कम्युनिकेशन मोड। तो कम्युनिकेशन में भी यहाँ पे दो तरह के हैं, एक एनालॉग है, तो देखिए दो तरह के सिग्नल होते हैं। एनालॉग यहाँ पे है तो एनालॉग में क्या है कि we mostly use analog signal. हम जो अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते, क्या कौन सा सिग्नल करते हैं, analog signal, where we are talking meaning voice signal, radio waves. देखिए ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं जो हम बातें करते हैं, रेडियो वेव होता है, टीवी ब्रॉडकास्ट होता है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी सिग्नल होता है, सनलाइट होता है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना, ये एग्जाम्पल है एनालॉग सिग्नल का। ये हमारे डे टू डे लाइफ में यूज़ होता है। देखिए इस तरीके का एनालॉग सिग्नल होता है। अब मैं इसमें डिफ्रेंशिएशन भी आपको बताऊंगा। अब देखते हैं आगे वाला जो signal, digital data trans data transmission. इस और दूसरा है इसमें, इसके अंदर आता है डिजिटल डेटा ट्रांस ट्रांसमिशन। अब डिजिटली अगर डेटा को आपको ट्रांसमिट करना है तो कुछ उसका सिग्नल जो होता है वो इस तरीके से होता है। तो ये भी आप एक बार देख लें। फिर आगे चलते हैं डेटा कम्युनिकेशन मोड। अब डेटा, हाँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डेटा कम्युनिकेशन मोड ये क्या होता है। देखिए देखिए इसमें जो बेसिकली इसमें आपको किस चीज़ पे फोकस करना है, asynchronous, synchronous, isosynchronous communication, ये तीन तरह के कम्युनिकेशन होता है। इस पे शॉर्ट नोट हमेशा ही आता है, तो इसको भी देख लें। एसिंक्रोनस जो होता है, एक कम्युनिकेशन होता है जो कि सेंड किया जाता है इंडिविजुअल कैरेक्टर में वन एट अ टाइम। मतलब जैसे वो वॉकी टॉकी होता है तो उसमें पहले पर्सन पहले बोल लेता है, फिर उधर से आवाज़ आती है, फिर वो दूसरा वाला पर्सन बोलता है। मतलब एक बार में एक ही मतलब चीज़ें बोला जाता है, दोनों बोथ मोड ऑफ कम्युनिकेशन यहाँ पे नहीं होता है, तो यहाँ पे उसको एसिंक्रोनस बोलते हैं। तो यहाँ पे आपका ये हो गया। अब देखते हैं आगे वाला क्या है, सिंक्रोनस। सिंक्रोनस में होता है an alternative way of transferring large data is instead of sending single character. मतलब यहाँ पे एक अल्टरनेटिव वे हम ले लेते हैं जिससे हम डेटा को ट्रांसफ़र करते हैं, बहुत सारे डेटा जो होते हैं उसको ट्रांसफ़र करते हैं। जैसे कि एसिंक्रोनस में एक एक बार एक डेटा एक ही टाइम में जाता था, तो यहाँ पे वो होता है few bits we can send a group और block of data at once. मतलब बहुत सारे डेटा एक साथ हम भेज सकते हैं and this mode is called synchronous communication. मैंने वो जो एग्जांपल दिया ना, वो एग्जांपल था, ऐसे नहीं था, उसको यहाँ पे कोड मत करिए, यहाँ पे डेटा कम्युनिकेशन की बात करते हैं। तो ये हो गया आपका सिंक्रोनस। देखिए अब सिंक्रोनस की बात करें तो a synchronous signal is used to tell the receiving station that a few frame is arriving and to synchronize the receiving station. ये बता देता है कि कुछ मतलब इंफॉर्मेशन आ रही है और उसको मतलब रेडी कर देता है चीज़ों को। तो ये सिंक्रोनस है आपका। अब आइसोसिंक्रोनस कम्युनिकेशन जो होता है is an another alternative mechanism For data transmission. अब ये अलग मतलब तरीका है डेटा ट्रांसमिशन करने का, which combine the approach of synchronous and asynchronous and synchronous, ये दोनों को मतलब कंबाइन करके एक, एक बीच का मतलब मध्य रास्ता है। तो ये हो गया आपका a simple half duplex and full duplex, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे डेटा से ही आपको समझ में आ जाएगा। सिंपल ड्यूप्लेक्स में क्या होता है कि आ, जो कम्युनिकेशन होता है वो वन वे होता है। जैसे देखिए यहाँ पे टर्मिनल वन से इंफॉर्मेशन जा रहा है पर टर्मिनल बी से इंफॉर्मेशन आ नहीं रहा, तो हमेशा जो होता है यहाँ पे इंफॉर्मेशन वन वे फ्लो करता है। तो ये आपका सिंपल था। अब हाफ डुप्लेक्स की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे आ, आपको इस फिगर से समझ में आएगा क्या है कि इसमें इंफॉर्मेशन जाता है और इन्फॉर्मेशन आता भी है एक ही टाइम पे। तो ये आपका हो गया हाफ डुप्लेक्स का। अब फुल फुल डुप्लेक्स की बात करूँ तो इन्फॉर्मे देखिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन जा रहा था और आ रहा था, मतलब आ, एक ही वक्त पे नहीं जा रहा था दोनों, दाना आना। उसमें क्या था कि इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन जो था वो एक पहले डिलीवर हो जाता था, फिर दूसरा इंफॉर्मेशन आता था उधर से, मतलब आने जाने का दोनों का रास्ता था। पर इसमें क्या है कि एक ही साथ इंफॉर्मेशन जा भी सकता है, एक ही साथ इंफॉर्मेशन आ भी सकता है। जैसे मान लीजिए आपका कंप्यूटर ही है, इससे क्या होता है लॉट्स ऑफ पीपल जो है एक कंप्यूटर को यूज़ कर रहे होते हैं। वो एक सिंगल मतलब सिंगल इंफॉर्मेटिव सोर्स से जुड़ा होता है और वहाँ से इंफॉर्मेशन जाता भी है और आता भी है। इंफॉर्मेशन जैसे मान लीजिए हम बैंकिंग की मैं एग्जांपल दूँ तो बैंक में क्या होता है कि जितने भी कस्टमर होते हैं उनके जो डेटा होता है वो एक मतलब सिस्टम में स्टोर होता है। वहाँ से इंफॉर्मेशन जैसे उनको पैसे निकालने, विड्रॉल करना है या कुछ डिपॉजिट करना है, तो विड्रॉल करना है मतलब वहाँ से इंफॉर्मेशन आ रहा है और डिपॉजिट करना है मतलब उनको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इन्फॉर्मेशन उसमें जा भी रहा है, या कोई नया कस्टमर ऐड हो रहा है तो उसका इन्फॉर्मेशन ऐड भी हो रहा है। तो बोथ वे ऑफ कम्युनिकेशन हो गया वहाँ पे। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से। अब कम्युनिकेशन हार्डवेयर की बात करूँ तो कम्युनिकेशन चैनल इसमें है, जिसमें आपका देखिए यहाँ पे बस यहाँ पे वायर की बात किया गया है। Twisted pair U T P that is unshaded twisted pair. यहाँ पे देखिए आपने कभी वायर ऐसे खोल के देखा होगा तो इसमें orange, green, blue and brown ऐसे करके कुछ केबल्स वायर होते हैं। तो ये सब किस चीज़ किसके लिए होता है? जो बेसिकली ये कम्युनिकेशन का मीडियम के लिए होते हैं। अब एक ये केबल है, आपने देखा होगा आपके जो घरों में जो पहले के ज़माने में केबल से जो आपका सिग्नल आता था जिससे आपका टीवी चलता था, ये उस तरीके का वायर है। इसमें थोड़ा अलग तरीके का प्रोटेक्शन दिया जाता है। तो ये नहीं आता है, आप फिर भी एक बार देखना चाहें तो देख सकते हैं।
कम्युनिकेशन डिस्क, इसमें नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, ये भी इतना कुछ खास नहीं है। ये आप बस देख लें कि आप मतलब एक तरह से आपको नॉलेज हो जाए कंप्यूटर के मतलब कुछ पार्ट्स एंड कंपोनेंट के बारे में। ये देखते चलें आप लोग एक बार अगर देखना चाहते हैं तो। बाकी ये सब तो आता नहीं है। हाँ, जैसे मान लीजिए ये राउटर है, इस पे शॉर्ट नोट आ सकता है कि व्हाट इज़ राउटर। राउटर क्या होता है, राउटर आपने कहाँ यूज़ किया होगा, जैसे लोकल लैन वैन, ये आपने पढ़ा होगा, लैन मतलब local area network and WAN wide area network. तो जैसे कि राउटर जो होता है, आपने कभी वाईफाई लगवाया होगा तो उसमें एक राउटर सा देता है जिसमें टिक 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 करके बहुत सारी लाइटें चलती है। तो वो क्या होता है, वो सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा होता है, वो लोक लैन होता है, लोकल सॉरी पैन होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है। वो आपको पर्सनल मतलब अपने घर में ही मतलब ने, ने, वो नेटवर्क प्रोवाइड करता है। घर से बाहर जाइएगा तो आपको वहाँ पे सिग्नल नहीं मिलेगा। कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल एंड स्टैंडर्ड, तो यहाँ पे कम्युनिकेशन तो मैंने पहले ही बता दिया क्या होता है। मीडियम ऑफ एक्सचेंज इंफॉर्मेशन, अब उसमें कुछ प्रोटोकॉल लगे, प्रोटोकॉल मतलब रूल्स एंड रेगुलेशन। तो कम्युनिकेशन सिस्टम में यहाँ पे देखते हैं, जैसे मैंने ये पूरा बता दिया लैन वैन ये सब ये सारी चीज़ें। नीड फॉर इंटरनेट, इंटरनेट की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, because of changing changing development of our environment, हर चीज़ मतलब चेंज हो रहा था। हमें नीड बहुत इसकी इसलिए पड़ी क्योंकि वेस्टर्नाइजेशन हुआ। वो मशीन क्या है, जो चीज़ें हम एक बार में करते हैं वो वो चीज़ें मशीन एक सेकंड में भी कर देती है। अब जैसे मान लीजिए मैं आपकी आपका एक मेमोरी टेस्ट करूँ, जैसे मैं बोलूँ दो और दो क्या होते हैं, चार होते हैं, आप फटाक से बता देंगे। फिर मैं बोलूँगा चार और चार को कितने होते हैं, आठ होते हैं। अगर मैं बोलूँगा दो सौ और दो सौ और दो सौ कितना होता है, तो आप बता देंगे चार सौ। पर यही डिजिट अगर बहुत बड़ा हो जाए, जैसे मैं बोल दूँ कि thirty nine into two fifty two बताओ, तो आप मतलब सोचने लगोगे। तो क्या होगा, कंप्यूटर नहीं सोचता है, उसका जो मेमोरी है वो उतना शार्प कर दिया जाए, उसमें हर प्रोग्राम फिक मतलब फिट कर दिया जाता है। तो एट अ टाइम वो बहुत सारा calculation that is arithmetical logical unit के द्वारा आपको प्रोवाइड कर देता है। तो इसीलिए बोलते, इसीलिए यहाँ पे हमें कंप्यूटर की या फिर हमें इंटरनेट की ज़रूरत पड़ी। लोकल एरिया नेटवर्क की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, हमें वाइड एरिया नेटवर्क की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हमारी चीज़ें जो है वो आसान हो जाए। नीड फॉर प्रोटोकॉल स्टैंडर्ड, अब इसमें प्रोटोकॉल स्टैंडर्ड भी होना चाहिए कुछ, नहीं तो क्या होगा, इन्फॉर्मेशन इधर से उधर चोरी हो जाएगा, डेटा एक्सचेंज होने में प्रॉब्लम होगी। मतलब कुछ प्रोटोकॉल होना चाहिए, हर चीज़ का रूल एंड रेगुलेशन होता है, तभी चीज़ सही से काम करती हैं। तो ये सब हो गया।
फिर आगे चलते हैं, इसमें और क्या है, ये सब आप एक बार देख लें। बाकी आ, मैंने जो इम्पोर्टेंट था वो बता दिया। अब आपका जो यूनिट इसमें टू है ये भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर आएगा उसमें हम यूनिट थ्री का करेंगे, जिसमें basic basic of network technology, इससे भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे अभी मैंने आपको इसी में बता दिया लैन वैन ये सारी चीज़ें, तो ये सब हम उस वाले में करेंगे। तो और साथ में मैं क्वेश्चन भी लेके आऊँगा प्रीवियस ईयर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे मैंने लास्ट में करवाया था टू टू फोर का, तो उसी तरीके का क्वेश्चन इसमें भी मैं लेके आऊँगा, जिससे आपको एक क्वेश्चन बैंक भी हो आपके पास। तो मिलते हैं। और हाँ, एक बार एक बात और, अगर आपने टू टू वन का नहीं देखा है, टू टू सेवन का नहीं देखा है और टू टू फोर का, टू टू थ्री का नहीं देखा है लेक्चर, तो प्लीज़ करके हमारे प्लेलिस्ट में जाके वो सारे लेक्चर को देख सकते हैं। हमने ऑलरेडी वीडियो उन पे बना दिया है। तो अगर आपको उसमें फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो से रिलेटेड भी कोई दिक्कत हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करें। और हमारा जो टेलीग्राम जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर ले और हमारा whatsApp group है उसको भी ज्वाइन कर ले। दोनों का लिंक जो है इस पीडी इसी जो वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।